स्वागत है आपका बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के दूसरे लेक्चर में। आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं वृद्धि बनाम विकास यानी कि growth vs development के बारे में। और जितने भी टॉपिक्स हैं उन सब के वीडियो लेक्चर्स को सीक्वेंस वाइज और टॉपिक वाइज देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, जहां पे सीडीपी बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। Go there and check it out for more topic wise content. आगे बढ़ते हैं growth vs development के बारे में। याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बारी कई तरह से इससे सवाल भी पूछे जाते हैं और दोनों पेपर में दोनों लेवल पे पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, पहले समझना शुरू करते हैं वृद्धि क्या है, what is growth. Growth का मतलब है जो चीजें फिजिकल क्वांटिटी, जो भौतिक मात्रा में जिसके चेंज हो रही है, जो भौतिक परिवर्तन हो रहा है over a period of time, उसको हम कहते हैं ग्रोथ। यहाँ पे बात हो रही है सिर्फ इंक्रीज की, ध्यान रखिएगा ये शब्द इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो जब चीजें बढ़ रही हैं over a period of time तो इसके एग्जाम्पल में हम क्या ले सकते हैं, जैसे कि हाइट का बढ़ना, वेट का बढ़ना, overall physical aspect, physical appearances में जो परिवर्तन आ रहा है, उनके संदर्भ में जो परिवर्तन आ रहा है उसी को हम ग्रोथ कहते हैं। अगर हम डिक्शनरी में देख चेक करते हैं तो ग्रोथ का सिंपल मतलब होता है increase of size and quantity, वृद्धि और मात्रा में, आकार में जो वृद्धि हो रही है उसी को हम कह रहे हैं वृद्धि। और growth includes all those structural and physiological changes that takes place during maturation. संरचनात्मक और शारीरिक परिवर्तन जितने भी होते हैं परिपक्वता के दौरान, वो सारे के सारे ग्रोथ में काउंट किए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड है maturation. Maturation, growth and development को हर बार लोग एक जैसा समझते हैं, पर नहीं। Child Development के कॉन्सेप्ट में ग्रोथ, मैच्योरेशन एंड Development ये तीनों बहुत अलग अलग चीजें हैं। हम तीनों को समझेंगे आने वाले लेक्चर्स में। हम ये भी जानेंगे कि मैच्योरेशन क्या है, कितने प्रकार के मैच्योरेशन है और वो किस तरीके से ग्रोथ और Development से अलग है। फिर देखिए जो ग्रोथ होता है वो मेजर किया जा सकता है और साथ के साथ फिजिकल एस्पेक्ट पे बात हो रही होती है, और ग्रोथ जो होता है वो ऑब्जर्वेबल होता है, हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। जब फिजिकल क्वांटिटीज की बात कर रहे हैं, जो इंक्रीज और डिक्रीज की बात कर रहे हैं, जो एग्जाम्पल्स हैं इसके वो हमें बताते हैं कि हम उसको मेजर कर सकते हैं, हम उसको देख सकते हैं। ऑब्जर्वेबल क्वांटिटीज जो है वो सारी ग्रोथ में आती हैं। आप भी ग्रो करिए Delhi Bytes के साथ। जितने भी टीचिंग रिलेटेड जॉब एग्जाम्स हैं उन सबकी प्रिपरेशन कीजिए, सबके मॉक पेपर अवेलेबल है, हमारे वेबसाइट पे जाइए, दीजिए और अपनी परफॉर्मेंस को बूस्ट कीजिए। आगे बढ़ते हैं, what is development, विकास क्या है। जैसे कि लास्ट लेक्चर में भी हमने पढ़ा है कि विकास एक गुणात्मक परिवर्तन है, ठीक है, गुण का परिवर्तन है, क्वालिटी का चेंज हो रहा है जो वो है Development. वो एक सतत प्रक्रिया है, वृद्धि की तुलना में कहीं ज्यादा ये कॉम्प्रिहेंसिव और विस्तृत होता है। साथ ही जैसे कि ग्रोथ के बारे में हमने इंसाइक्लोपीडिया में सर्च किया तो हमें चेंज मिला, वैसे ही अगर हम Development के बारे में बात करेंगे तो वो प्रोग्रेसिव चेंज की बात होगी, जो प्रोग्रेस हो रहा है, प्रगतिशील परिवर्तन जो हो रहा है, जिसका रिलेशन जेनेटिक पोटेंशियल से भी होता है और कुछ रिलेशन उसका इन्वायरमेंट से भी होता है। इन दोनों चीजों को मिला करके जो प्रोग्रेस चेंज, जो प्रोग्रेस हो रहा है, जो चेंज आ रहा है, वही है Development. और विकास समय के साथ वृद्धि और क्षमता में परिवर्तन का एक प्रक्रिया है। छोटा बच्चा काम करने में या जिस भी चीज में वो जब भी वो एक, एक घंटे उसके बैठ के पढ़ने की बात होगी तो शायद वो नहीं पढ़ पाएगा, एक घंटे में उसका ध्यान पता नहीं कितनी बार भटकेगा। लेकिन अगर वही चीज हम नाइन्थ और टेंथ या फिर ट्वेल्थ के बच्चे के बारे में बोलें तो वहां पे एक घंटा उनके लिए बहुत ही नॉर्मल बात हो जाती है, क्योंकि अब धीरे धीरे उनकी क्षमता बढ़ गई है, उनमें ग्रोथ हुआ है, वो डेवलप हुए हैं और उनकी जो क्षमताएं हैं वो बढ़ गई हैं। परिपक्वता, मैच्योरेशन भी आया है, परिपक्वता के साथ पर्यावरण उन्हें मिला है, इन्वायरमेंट ऐसा है, उन्हें पता है कि उन्हें एग्जाम पास करना है, वो बोर्ड्स का पेपर है या आगे हमें कॉलेज में जाना है, तो जिसकी वजह से वो जो सारी चीजें हैं, सारी जो आसपास की भी चीजें हैं, जो जेनेटिक पोटेंशियल है, वो सब मिल करके उनमें जो प्रोग्रेसिव चेंज कर रही हैं, जो पॉजिटिव चेंज कर रही हैं, वो है हमारा Development. अब देखते हैं डिफरेंस क्या है ग्रोथ और Development में। Growth is a quantitative term. Growth जो है हमारा क्वांटिटेटिव है, मात्रात्मक है, और Development जो है क्वालिटेटिव है, क्वालिटी में चेंज हो रही है, राइट। ग्रोथ फिजियोलॉजिकल की बात हो रही है और Development साइकोलॉजिकल की बात हो रही है, यानी कि मानसिक तौर पे जो हमारे परिवर्तन हो रहा है, सिर्फ संरचना में नहीं, मानसिक तौर पे भी जो परिवर्तन हो रहा है, the change that comes from within, जो अंदर से चेंजेस हो रहे हैं, मन के अंतःकरण से जो चेंज हो रहे हैं, वो हो रहे हैं, हम उसको हम कहते हैं Development. ग्रोथ जो है वो मेजरेबल क्वांटिटी है, मापने योग्य है, देखने योग्य है, लेकिन विकास को हम माप नहीं सकते। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि आज मेरी समझ 500 ग्राम बढ़ गई है, बिल्कुल हम ये बात नहीं कहते हैं, लेकिन ये चीज ऑब्जर्व हो जाती है कि the person whom we are talking about they are more mature than us, उनका जो संज्ञानात्मक विकास है वो हमसे ज्यादा अच्छा है, हमसे ज्यादा बेहतर है, जिसके बारे में हम बात करें तो हम माप नहीं सकते, उसका कोई मापदंड नहीं, जो फिजिकल मापदंड है वो तय नहीं किया गया है, लेकिन वो हम मतलब वो है वहां पे एक सतत चीज है जो वहां पे है। फिर वृद्धि की जो बात हो रही है ये एक समय के बाद रुक जाता है, लेकिन विकास निरंतर चलते रहता है। सीखने की एक शब्द हम कहते हैं, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, वही बात है, वैसे ही विकास है, उसकी कोई उम्र नहीं होती, उसकी कोई सीमा नहीं होती, वो सतत है, हमेशा चलते रहने वाला है। वृद्धि का वृद्धि के बारे में हम ये भी कहते हैं, यानी कोशिका सेल में जो ग्रोथ हो रहा है उसके बारे में हम बात करते हैं जब, तब हम बात करते हैं वृद्धि की। मतलब growth is more like cellular, cell level पे हो रहा है, लेकिन development is due to maturation, interaction with environment. जो हमने देखी हैं चीजें, जो हमारे अंदर हैं, जो हमारा जेनेटिक है, और उसके बाद जो चीजें हमने देखी हैं, जो हमने ऑब्जर्व की हैं अपने आसपास में, इन्वायरमेंट से इंटरेक्ट किया है, उसके बाद जो हमारे में परिवर्तन हो रहा है उसको हम कहते हैं Development. ग्रोथ, यहाँ पे इस पॉइंट को बहुत ही ध्यान से समझने की जरूरत है। जो ग्रोथ होता है वो Development का एक पार्ट होता है।
Development का एक एस्पेक्ट है ग्रोथ, जिसमें हम क्वांटिटी की बात कर रहे हैं। जहां हम फिजिकल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं वहां पे हम ग्रोथ की बात करते हैं। और जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही वाइड है, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। एंड लास्टली जितनी भी भौतिक, जितना भी भौतिक विकास है वो वृद्धि का पार्ट है, और जो अंदरूनी तौर पे the changes that are coming from within, वो सारे पार्ट हैं हमारे विकास के। तो विकास जो है वो बहुत ही ज्यादा, वो सतत है, साथ में वो विस्तृत है, अधिक विस्तृत है और व्यापक भी है, जो वृद्धि है उससे कहीं ज्यादा। So this was it for this video. आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाएं वहां जुड़ें और नए वीडियोस के अपडेट को प्राप्त करें। और अब आप मुझसे Instagram के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाएं वहां जुड़ें, अपने डाउट्स और अपने कंफ्यूजन को साथ के साथ क्लियर करते जाएं। Until then, stay tuned, stay connected to Delhi Bytes. God bless you all.